आजादी के वर्षगांठ पर, आजादी के वर्षगांठ पर चलो मनाएं उत्सव। ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav. आओ मिलके मनाएं। आजादी की ऊर्जा का है अमृत, नए नए विचारों का है अमृत, नए नए संकल्पों का है अमृत, आत्मनिर्भरता का ये अमृत। ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav, ये है Amrit Mahotsav. आओ मिलके मनाएं।
सीने में जुनून और आँखों में चमक रखता हूँ, सीने में जुनून और आँखों में चमक रखता हूँ, दुश्मन की सांसें थम जाए मैं अपनी आवाज़ में ऐसी धमक रखता हूँ। नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ रंगोली पांडे। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज के खास कार्यक्रम आज़ादी के अमृत महोत्सव में। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज़ादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ पर पूरा भारत देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। आज़ादी के अमृत महोत्सव मनाने का एक कारण यह भी है कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के माध्यम से हम उन सारे गुमनाम हीरोज़ को याद करें, उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करें जिन्होंने हंसते हंसते अपने देश के लिए, अपनी मातृभूमि के लिए अपनी जान तक न्यौछावर कर दी, भारत देश को आज़ाद कराने के लिए अपना बलिदान तक दिया। अगर हम याद करें तो ऐसे हीरोज़ की एक लंबी श्रृंखला है। सबका नाम तो हमारे जहन पे, ज़ुबां पे नहीं आता, क्योंकि बहुत सारे नाम बेनाम हैं, सबकी पहचान हम तक नहीं है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के माध्यम से हम उन सभी को नमन करते हैं, उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। आज हम बात करेंगे, आज का हमारा चर्चा का विषय है शिक्षा, उद्यमिता और नवाचार की ओर अग्रसर भारत। और इस विषय पे बातचीत करने के लिए, चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ आज स्टूडियो में उपस्थित हैं, आइए मिलते हैं इनसे। ये हैं डॉक्टर राणा सिंह जी, ये डायरेक्टर हैं Chandragupta institute of management Patna में। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के खास कार्यक्रम आज़ादी के अमृत महोत्सव में। जैसा कि मैंने अभी अभी कहा सर कि हमारा चर्चा का विषय है आज का शिक्षा, नवाचार और उद्यमिता की ओर अग्रसर भारत। मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी कि शिक्षा और उद्यमिता को नवाचार से जोड़ने का क्या मतलब है और इससे देश को क्या फ़ायदा है?
शिक्षा और नवाचार को उद्यमिता से जोड़ना एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रक्रिया है।
भारत उच्च शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी तेज गति से प्रगति की ओर अग्रसर हो रहा है और शिक्षा में हम जब इन दिनों बात करते हैं आउटकम बेस्ड लर्निंग की, पहले आउटकम बेस्ड लर्निंग पे उतनी एम्फेसिस, उतना जोर नहीं दिया जाता था, परंतु भारत की जो उच्च शिक्षा प्रणाली है उसको वैश्विक स्तर के प्रतिस्पर्धा में एक नई जगह प्रदान करने के लिए पूरे भारत में आउटकम बेस्ड लर्निंग की ओर जो है जोर दिया जा रहा है, ताकि जितने भी छात्र छात्राएं भारत में अध्ययन करें उनको सिलेबस के हर कंपोनेंट की पूरी जानकारी मिल सके। परंतु बदलते वक्त के दौर में जब हम देखते हैं जो भारत का जो शैक्षिक परिप्रेक्ष्य है उसमें बदलाव आ रहा है और शोध और नवाचार को बहुत इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है। चिरंतन काल से भारत ज्ञान का एक महत्वपूर्ण केंद्र रहा है। विश्व को हमने पहला विश्वविद्यालय दिया नालंदा विश्वविद्यालय के रूप में, परंतु पहले हम सिर्फ ज्ञान देने की प्रक्रिया में लगते थे, अब हम नॉलेज क्रिएशन की बात कर रहे हैं। हम नए ज्ञान का कैसे क्रिएशन करें, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम शोध और नवाचार, रिसर्च एंड इनोवेशन पे पूरा पूरा ध्यान दें। इसके लिए भारत में अन्य विकसित देशों की तर्ज पर आर एंड डी लैब्स बनाए जा रहे हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट लैब्स, जहां पर छात्र शोध करते हैं। और अब न सिर्फ शिक्षकों को बल्कि अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को भी शोध करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। और न सिर्फ शोध करने के लिए परंतु शोध की प्रक्रिया में जो कुछ वो नायाब उनकी फाइंडिंग्स हैं उसको पब्लिकेशन के तौर पर तैयार करने के लिए भारत एवं अन्य अंतर्राष्ट्रीय जर्नलों में उन्हें प्रकाशित करने के लिए मोटिवेट किया जा रहा है। तो इस प्रक्रिया में छात्रों के बीच रिसर्च और इनोवेशन का एक नया फोकस उनके अंदर ड्राइव किया जा रहा है। आपको जानकर खुशी होगी कि पिछले तीन वर्षों में भारत ने काफी प्रगति की है। जो हम जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की बात करते हैं, जीआईआई, तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत छियासीवें रैंक पे था, छियासी रैंक पे, उसके बाद छियालीस रैंक पे आया और ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में भारत 40वें रैंक पे आ गया है। तो आप समझ सकते हैं कि दो साल में छियासी रैंक से अगर हम 40वें रैंक पर आए हैं तो इसका पूरा क्रेडिट जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को जाता है, जो कि भारत को इनोवेशन के दिशा में एक तेज गति से कार्य कर रहे हैं। और सभी जो शैक्षणिक संस्थान हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, स्कूल्स हैं, वो मिलजुल कर इस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं। तो अब इन तीनों में एक रिलेशनशिप है। हम शिक्षा में नवाचार और शोध को जोड़ते हैं तो नए नए आइडियाज प्रोडक्ट्स और सर्विसेज में बनकर निकलते हैं, और जब वो नए आइडियाज प्रोडक्ट्स और सर्विसेज में बनकर निकलते हैं तो उसे एक व्यावसायिक रूप देना होता है, और जब हम उसे व्यावसायिक रूप देते हैं तो वो उद्यमिता के क्षेत्र में बढ़ता है, जहां पे हम छात्र छात्राओं को इस बात के लिए प्रेरित करते हैं कि वो एक नया व्यवसाय स्थापित करें, अपने नए प्रोडक्ट्स को, नए आइडियाज को जन जन तक पहुंचाएं, उनको अभी हो रही उनके कुछ मुश्किलों का हल करें और तत्कालिक मुश्किलों को हल करें या भविष्य में आने वाली मुश्किलों का हल तैयार करें, ताकि लोगों की जिंदगी, उन्हें जिंदगी को जीने की राह आसान करे और तत्काल में हो रहे मुश्किलों को भविष्य में आने वाली मुश्किलों के लिए कुछ समाधान दे सकें। तो सबसे बेहतरीन एस्पेक्ट है नवाचार का और शोध का शिक्षा में कि हम छात्रों को न सिर्फ किताबी ज्ञान देते हैं, परंतु उन्हें हम प्रायोगिक ज्ञान देते हैं, जिसे सीखकर वो जीवन में एक ऐसा काम करते हैं ताकि लोगों की मुश्किलें हल हो सकें और उसे वो व्यावसायिक रूप देकर वो कुछ पैसे कमा सकें। तो अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में भारत के जो उच्च शिक्षा की जो क्वालिटी है उसको ऊंचाई पर ले जाके हमें भारत को पुनः विश्वगुरु बनाना है। इसके लिए उच्च शिक्षा में नवाचार और उद्यमिता को तेज गति से बढ़ावा दिया जा रहा है और सभी विश्वविद्यालयों में इंक्यूबेशन सेंटर्स खोले जा रहे हैं ताकि वहां पर छात्र अपने नई आइडियाज को लेकर जाएं और एक अपना नया बिजनेस इंक्यूबेट करें, अपने परिवार के लिए कुछ पैसा कमाएं और उस व्यवसाय में दो, चार, पांच, दस, पंद्रह, बीस, पचास लोगों को नौकरी दें ताकि वो जॉब देने वाले बने, नौकरी ढूंढने वाले ना बने। तो वक्त बदल रहा है, तो भारत में रोजगार सृजन की ज्यादा संभावनाएं पैदा हों, इसके लिए छात्रों को उद्यमिता की ओर ले जाया जा रहा है और इसके लिए कई राज्यों में उद्यमिता के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। बिहार में मुख्यमंत्री S C S T E B C महिला युवा उद्यमी योजना है, जिसमें लोगों को दस लाख रुपए दिए जा रहे हैं। उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए लोगों को स्टार्टअप्स करने के लिए मोटिवेट किया जा रहा है। बिहार में बिहार स्टार्टअप पॉलिसी के तहत लोगों को दस लाख रुपए दिया जा रहा है। तो सबसे बेहतरीन बात है कि हम शिक्षा में नवाचार और शोध का समागम कर रहे हैं और छात्रों का भविष्य ऐसा बना रहे हैं कि वो खुद अपने जीवन में खुद को स्थापित कर, आत्मनिर्भर कर, अपना व्यवसाय स्थापित कर सकें, अपना जीवन यापन कर सकें, कुछ लोगों को नौकरी दे सकें और देश के विकास में जीडीपी के रूप में योगदान देकर भारत को एक समृद्ध भारत और आत्मनिर्भर भारत में अपना योगदान दे सकें।
सर, जैसा कि अभी आपने उच्च शिक्षा की बात की, तो उच्च शिक्षा में नवाचार को आप किस प्रकार से देखते हैं?
उच्च शिक्षा में नवाचार एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डायमेंशन है और आज़ादी के 75 वर्षों के दौरान शिक्षा पर बहुत जोर था। धीरे धीरे जब वैश्विक स्तर पर यह देखा गया कि भारत जो है नवाचार के क्षेत्र में काफी पीछे है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में रैंकिंग्स हमारी पीछे है, तो कुल मिलाकर केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को इस मुद्दे पर सोचने के लिए बाध्य होना पड़ा कि हम पूरे देश को ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में कैसे ऊपर ले जाएं। और ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में ऊपर ले जाने के लिए हमें इस बात पर चिंतन करने के लिए, मनन करने के लिए बाध्य होना पड़ा कि हम पूरे देश में नवाचार की एक लहर कैसे पैदा करें, नवाचार के क्षेत्र में क्रांति कैसे लाएं। तो उच्च शिक्षा के क्षेत्र में नवाचार को इंटीग्रेट करने के लिए भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय ने एक प्रकल्प शुरू किया, एमआईसी, जो कि शिक्षा मंत्रालय ने शुरू किया। उसकी वेबसाइट है mic.gov.in। इसके तहत All India Council for Technical Education और यूजीसी, इसके अंतर्गत जितने भी तकनीकी और उच्च शिक्षा के संस्थान हैं, उन्हें इस बात के लिए प्रेरित किया कि वो उच्चतर शिक्षा के संस्थाओं में आईआईसी की स्थापना की जाए। आईआईसी का मतलब है Institute Innovation Council. Institute Innovation Council सभी उच्च शिक्षा और तकनीकी शिक्षा के जो संस्थान हैं उन्हें इस बात के लिए प्रेरित किया गया कि वो अपने संस्थान के अंदर, अपने विश्वविद्यालय के अंदर इंस्टीट्यूट इनोवेशन काउंसिल बनाएं, जिसमें कि टीचर्स को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, स्टूडेंट्स को उसमें उनका इंक्यूबेशन और इनोवेशन का सेल बनाया गया और समय-समय पर पूरे साल भर का कैलेंडर बनाकर दिया गया है कि पूरे साल में उच्च शिक्षा के जो संस्थान हैं वो नवाचार के क्षेत्र में कौन-कौन से कार्यक्रम करेंगे, कैसे अपने आसपास के स्कूलों को, आसपास के अन्य संस्थाओं को जो वित्तीय रूप से ज़्यादा सुदृढ़ नहीं है उन्हें भी नवाचार के क्षेत्र में कैसे जागृत करेंगे, लोगों को इनोवेशन के बारे में कैसे सेंसिटाइज करेंगे, एंटरप्रेन्योर्स के लिए कैसे समय-समय पर सेमिनार, कॉन्फ्रेंस और वर्कशॉप करके इनोवेशन के बारे में एक जन जागरण की मुहिम चलाएंगे, पूरे देश में नवाचार की क्रांति लाएंगे। तो जो उच्च शिक्षा के संस्थान हैं जो अब तक सिर्फ अपने विषय के सिर्फ ज्ञान और कौशल को जो है प्रदान करते थे, उन्हें इस बात के लिए प्रेरित किया गया कि पूरे देश में नवाचार के क्षेत्र में एक क्रांति लाई जाए, ताकि भारत जो छियासी रैंक से छियालीस और चालीस रैंक पे आया है, हमारा देश आने वाले समय में विश्व में नंबर एक रैंक पर कैसे आए, उसके लिए हम सबको एक समावेशी प्लान बनाकर चलना है। और जो इनोवेशन की जो मिशन है उसके समाज के अंतिम, जो हम कहते हैं ना, लास्ट माइल तक कैसे पहुंचाएं। लोग सोचते हैं कि इनोवेशन या नवाचार सिर्फ बड़े जगहों पर हो सकता है, ऐसी बात नहीं है। गांव का एक छोटा कुम्हार, हमने देखा उसने भी नवाचार करके एक ऐसा फ्रिज बनाया है जिसमें बिजली की जरूरत नहीं है, जिसमें कि जो हमारे पदार्थ हैं नैसर्गिक रूप से ठंडे रह सकते हैं, बिजली की खर्च नहीं है और वो बिल्कुल अनकंटामिनेटेड रहते हैं। तो कहने का मतलब है कि नवाचार के लिए ऐसा नहीं कि करोड़ों रुपए की जरूरत है, जरूरत है तो एक बस अलख जगाने की, उसमें अमीर और गरीब का कोई फर्क नहीं है। शिक्षा के सभी, उच्च शिक्षा के सभी क्षेत्रों में शिक्षकों को, छात्रों को प्रेरित करने की कि वो न सिर्फ ज्ञान और कौशल अर्जित करें, बल्कि अपने ज्ञान और अर्जित किए हुए ज्ञान और कौशल का अनुप्रयोग कर समाज के लिए कुछ ऐसे नए-नए प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बनाएं जिससे कि अभी जो है कई समस्याओं का समाधान हो सकता है। अब जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, गांव के लोगों को अभी भी वो पंद्रह हजार बीस हजार की फ्रिज को अफोर्ड नहीं कर पाते, तो जिन लोगों ने मिट्टी की फ्रिज बनाई है जो कि बिना बिजली के चल सकती है, तो जाहिर सी बात है वैसे परिवारों के लिए यह वरदान साबित होता है। तो पूरे देश में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में सभी शिक्षकों और छात्रों को प्रेरित कर अपने ज्ञान को अनुप्रयोग कर नए प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बनाकर उसको कमर्शियलाइज कर कैसे वो पैसा जनरेट कर सके। तो धन कमाना एक उद्देश्य नहीं है, उद्देश्य यह है कि नवाचार की जो गति है उसको नई दिशा और दशा प्रदान करना है, ताकि गांव, शहर और जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज के सभी छात्र छात्राएं और टीचर्स हैं वो इनोवेशन के मिशन पे खुद को अलाइन कर लें और नए-नए प्रोडक्ट्स और सर्विसेज बनाएं, जिससे भारत का नाम रोशन कर सकें।
सर, उद्यमिता विकास में नवाचार भारत के लिए कितना आवश्यक है?
उद्यमिता विकास में नवाचार आवश्यक है, कारण कि हम जब उद्यमिता का विकास करते हैं तो आमतौर पर पूरे देश में एक छात्रों के बीच एक कल्चर है कैंपस प्लेसमेंट का, कि हम अपनी पढ़ाई करें और कहीं नौकरी पालें। तो आज की तारीख में 80-20 का रेशियो है, 80% छात्र अभी भी नौकरी की ओर भाग रहे हैं और 20% या उससे कम छात्र हैं जो कि खुद का व्यवसाय स्थापित करना चाहते हैं। भारत में उद्यमिता विकास के लिए एक संस्थान खोला गया है अहमदाबाद में, बिहार में भी एक उद्यमिता का एक विकास का एक संस्थान खोला गया है, चंद्रगुप्त प्रबंध संस्थान में भी उद्यमिता विकास के लिए एक हम लोग master degree PGDM innovation entrepreneurship और वेंचर डेवलपमेंट का प्रोग्राम चला रहे हैं, जिसमें कि 80% और 90% स्कॉलरशिप जो है बिहार सरकार का जो उद्योग विभाग है वो स्कॉलरशिप दे रहा है। तो उद्यमिता विकास अत्यंत आवश्यक है ताकि हम लोगों को उद्यमी बनाएं, वो नए नए प्रोडक्ट्स और सर्विसेज लाकर नया नया वेंचर स्टैब्लिश करें, नया बिजनेस स्टैब्लिश करें। लेकिन अब इसमें दो मेजर एरियाज हैं। उद्यमिता के वैसे क्षेत्र हैं जो कि चिरंतन काल से जो व्यवसाय चलता आ रहा है वो खुद को उसी व्यवसाय में लगा लें। जैसे अब आटा चक्की है जिसमें लोग गेहूं पीस रहे हैं, मसाला पीस रहे हैं, तो अगर कोई उद्यमिता के क्षेत्र में आता है जो पुराने जो सालों से, सदियों से जो व्यवसाय चलते आ रहे हैं उसी में खुद को ले आते हैं, तो एक वो क्षेत्र है। तो बदलते वक्त के परिवेश में लोगों के पास समय कम है और जिसमें है रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, तो ऐसे में जो नई नई टेक्नोलॉजी लाकर लोग समस्याओं का निदान कर रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नवाचार है तो उद्यमिता में तेज गति से बढ़ावा मिल रहा है। अब जैसे जो पुराने ट्रेडिशनल बिजनेसेस हैं उसमें ग्रोथ की संभावना थोड़ी कम रहती है, लेकिन जो नए बिजनेसेस हैं उसमें हम छोटा सा निवेश करके, छोटी सी टेक्नोलॉजी लगा के पूरे देश और विदेश को अपनी सेवाएं दे सकते हैं। तो नवाचार का एक रोल बहुत बड़ा है और उससे जो टेक्नोलॉजी इनेबल्ड जो एंटरप्रेन्योरशिप है वो एक बहुत बड़ा रास्ता देती है और देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी भारत को स्थापित करती
सर, डिजिटल ई लर्निंग की बात करते हैं, जैसे इंटरनेट के आने से हमें बहुत सारी सुविधाएं मिली, जो चीज़ असंभव था वो संभव हुआ, तो डिजिटल ई लर्निंग से क्या-क्या अंतर आए हैं?
है। अब पिछले कोरोना काल में हम लोगों ने देखा जब छात्र और छात्राएं संस्थान और विश्वविद्यालय में नहीं जा पा रहे थे तो शिक्षा को अनवरत रूप से जारी रखने के लिए तकनीक का इस्तेमाल, सूचना प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करना एक जो है बाध्यता सी हो गई थी। और अब वक्त बदल रहा है, छात्र छात्राएं कम उम्र में अपना व्यवसाय खोल रहे हैं और अपने बिजनेसेस को प्रमोट कर रहे हैं या जॉब को ज्वाइन कर ले रहे हैं। तो उस परिप्रेक्ष्य में अब एक छात्र जो है ग्रेजुएशन के बाद उसने जॉब हासिल कर ली, लेकिन वो साथ ही साथ चाहता है कि पोस्ट ग्रेजुएशन कर ले, तो शाम को छः बजे के बाद वो फ्री है, छः बजे से दस ग्यारह बजे तक का समय उसके पास है, जब वो ट्रैवल कर रहा है उस समय उसके पास है। तो e learning, online learning, distance learning, ये सब ऐसे विकल्प हैं जिसमें कि छात्र अपना जॉब करते हुए, अपना व्यवसाय करते हुए भी अपने ज्ञान और कौशल को एक नई ऊंचाई पर ले जा सकते हैं। तो भारत में एक बहुत ही शानदार डेवलपमेंट हुआ है। केंद्र सरकार ने एक ऑनलाइन यूनिवर्सिटी की स्थापना करने की जो है अपना मन बना लिया है और उसके लिए कार्य तेज गति से चल रहा है। तो e learning, online learning, distance learning ज्ञान और कौशल में अभिवृद्धि करने के लिए एक बिल्कुल नायाब ऑप्शन है और उसके लिए मैं चाहता हूं कि भारत सरकार ही नहीं, देश के सभी राज्य सरकार एक एक ऑनलाइन यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश करें, ताकि जो हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति है, जिसमें कि हमने इस बात का लक्ष्य स्थापित किया है कि 2035 तक हमारी उच्च शिक्षा में जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो 50% पहुंचनी चाहिए, उसके लिए ऑनलाइन लर्निंग, डिस्टेंस लर्निंग एक बहुत ही मील का पत्थर साबित होगा। और अगर हम इसे तेज गति से अडॉप्ट करते हैं, स्कूल दो उसमें एक टारगेट है, स्कूल शिक्षा में 2050 तक हम 100% ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो लाना चाहते हैं, उच्च शिक्षा में 2035 तक हम 50% ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो लाना चाहते हैं। तो इन दोनों टारगेट्स को अगर हमें अचीव करना है और बिहार में शिक्षा की जो गति है उसको एक नई ऊंचाई पर ले जाना है, तो मैं बिल्कुल इस बात से सहमत हूं कि ऑनलाइन लर्निंग, ई लर्निंग और कुछ सेल्फ इंस्ट्रक्शनल मटेरियल्स जिसको कि हम डेवलप करके लोगों को दे सकें। बच्चे जब वो ट्रैवल कर रहे हैं, मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं, उस समय भी वो ज्ञान को अर्जित कर सकते हैं। तो बिहार राज्य में ज्ञान और कौशल की जो अर्जित करने की जो प्रक्रिया है उसमें एक एक्सपोनेंशियल बूस्ट हमें देना होगा ताकि द्रुत गति से छात्र छात्राएं यहाँ के जो स्टार्टअप्स के जो फाउंडर्स को फाउंडर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, इवन डिफरेंशियल एज के लर्नर्स हैं, जो प्रौढ़ शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा, मुक्त शिक्षा जिसको हम कहते हैं ओपन लर्निंग, तकनीकी शिक्षा, सभी शिक्षा के क्षेत्र में यह बहुत ही वरदान साबित होगा।
सर, जैसा कि आप एजुकेशन की बात कर रहे हैं तो स्कूलों में नवाचार के लिए क्या किया जा रहा है?
स्कूलों में नवाचार के लिए एक बहुत ही बेहतरीन कार्यक्रम चलाया जा रहा है और इसे हम अटल टिंकरिंग लैब कहते हैं। आपको जानकर हैरत होगी कि भारत में अभी दस हजार से ज्यादा स्कूलों में अटल टिंकरिंग लैब की स्थापना कर दी गई है और अटल टिंकरिंग लैब छात्रों को, जो छात्र दसवीं और बारहवीं के छात्र हैं, उन्हें एक ऐसा नायाब इंफ्रास्ट्रक्चर स्कूल में प्रदान किया जा रहा है ताकि उनके अंतर्मन में जो नए-नए आइडियाज आ रहे हैं, इनोवेटिव आइडियाज, वो स्कूल में ही धीरे-धीरे अपने प्रयोगशाला में कार्य शुरू करें। ताकि इंग्लिश में एक शब्द है कैच देम यंग, जब वो कम उम्र में हैं तभी उनके अंतर्मन में नवाचार का बीज बो दिया जाए ताकि जब वो उच्च शिक्षा में आए तो वो बरगद के रूप में स्थापित हो जाए। तो दस हजार स्कूलों में अटल टिंकरिंग लैब की स्थापना की गई है और उसे केंद्र सरकार द्वारा उन सभी टिंकरिंग लैब्स को वित्तीय सहायता प्रदान की गई है, उसको लैब को स्टैब्लिश करने के लिए और उसे चलाते रहने के लिए भी समय-समय पर वित्तीय सहायता एवं अनुदान दी जा रही है। मैं अभी इन दिनों, कुछ दिनों पहले उसमें हर हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जिसके पास इंस्टीट्यूट इनोवेशन काउंसिल है, उसे तीन स्कूल को मेंटर करने के लिए किया गया। तो जो उच्च और तकनीकी शिक्षा के संस्थान हैं उन्हें कहा गया है कि आप तीन अच्छे स्कूलों को जाके वहां पर ट्रेनिंग दें और इनोवेशन के बारे में उन्हें जागृत करें ताकि स्कूलों में भी जो इनोवेशन की एक प्रक्रिया है वो शुरू हो, उनके टीचर्स में भी। और आपको जानकर हैरत होगी कि पटना के स्कूल से एक छात्रा को देश भर में नंबर वन का प्राइज मिला है, उसके एक इनोवेटिव आइडिया पर माननीय प्रधानमंत्री ने अवार्ड दिया है। तो कहने का मतलब है कि छात्रों के बीच भी वह नवाचार का एक जो बीज है वो बोया जा रहा है। अभी दस हजार स्कूलों में किया गया है, आने वाले समय में इसे बढ़ाया जाएगा। तो स्कूलों में भी नवाचार को एक नई दिशा और दशा मिलेगी जो आने वाले समय में सुदृढ़ भारत को बनाने में अपना योगदान देगी।
सर, चलते चलते आप हमारे दर्शकों को कुछ संदेश देते चलिए।
दर्शकों के लिए एक संदेश यह है कि हम अपने परिवार में, अपने स्कूल्स और कॉलेजेस में जो छात्र छात्राएं पढ़ रहे हैं उन्हें हम प्रतिदिन नवाचार के लिए प्रेरित करें, उन्हें जो भी संसाधन की ज़रूरत हो उन्हें उपलब्ध कराएं और सबको यह संदेश दें कि नवाचार और शोध न सिर्फ उनके ज्ञान जो वो प्राप्त किए हैं उसे एक नई ऊंचाई पर ले जाएगा, बल्कि हमारे समाज को बेहतर बनाएगा, देश को समृद्ध बनाएगा और भारत को आत्मनिर्भर बनाएगा। इसे हम सबको मिलजुल कर इसमें नवाचार और शोध के क्षेत्र में अपना योगदान देना है। बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, आप हमारे कार्यक्रम में आए, हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दर्शकों, अगर इस कार्यक्रम से संबंधित कोई भी सुझाव आप हमें भेजना चाहते हैं तो इस पते पर भेज सकते हैं। हमारा पता है कार्यक्रम अमृत महोत्सव द्वारा केंद्र निदेशक डीडी बिहार दूरदर्शन केंद्र फ्रेजर रोड पटना आठ शून्य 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 एक। अगर आप चाहें तो हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at the rate Gmail dot com. तो दर्शकों, इस अंक में इतना ही। अगले अंक में हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए विषय और एक नए विशेषज्ञ के साथ। तब तक के लिए मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।